सो हाय एवरीवन, फिर से एक नई वीडियोस में आप सभी साथी का स्वागत है। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि वीडियो एडिटिंग किस तरीके से किया जाता है। सो आज की इस वीडियो में हम इन्हीं टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं। अगर आप सोशल मीडिया platform पे काम करते हैं तो आपको वीडियो एडिटिंग करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप भी जानना चाहते हैं कि वीडियो एडिटिंग किस तरीके से किया जाता है, किस एप्लीकेशन से किया जाता है, क्या वीडियो एडिटिंग करने के लिए आपके पास पीसी कंप्यूटर होना बहुत ज़रूरी है? नहीं, अगर आपके पास एक एंड्रॉयड फ़ोन है तो उससे आप वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं। और वीडियो एडिटिंग करने का जो बेस्ट एप्लीकेशन है वो kinemaster application, मैं इनका लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और सो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप एंड्रॉयड फ़ोन से किस तरीके से घर बैठे वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं अगर आपको वीडियो एडिटिंग करना नहीं आता है। क्योंकि अभी के समय में अगर आप सोशल मीडिया platform पे काम करते हैं तो आपकी वीडियो में क्वालिटी होनी चाहिए, तभी आपका वीडियो मार्केट में चल सकता है। क्योंकि अभी के समय में सोशल मीडिया पे बहुत कंपटीशन हो चुकी है, तो कहीं ना कहीं आपके वीडियो में कुछ इंप्रूवमेंट होनी चाहिए, अच्छी क्वालिटी होनी चाहिए। अगर आप एक बार वीडियो एडिटिंग करना सीख जाते हैं तो आप लाइफ टाइम के लिए फ्री हो जाते हैं, फिर आप वीडियो एडिटिंग करके आप पैसे छाप सकते हैं। तो सबसे पहले आपको सीखना होगा किस तरीके से वीडियो एडिटिंग किया जाता है। सो आज के इस वीडियो में मैं आप सभी साथी के बीच में step by step Android phone से बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो को बिना स्किप के शुरू से एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आप इस वीडियो किसी भी पार्ट को स्किप करते हो तो आज का वीडियो हमारा थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन आप इस वीडियो को बिना स्किप के शुरू से एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आपसे कोई भी पार्ट मिस हो जाता है तो कहीं ना कहीं आप नहीं सीख पाएंगे कि किस तरीके से वीडियो एडिटिंग किया जाता है। तो आइए हम जानते हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन के माध्यम से।
वीडियो एडिटिंग करने के लिए सबसे पहले आपको साइज सेलेक्ट करना होगा। जैसे कि मैं लॉन्ग वीडियो एडिटिंग करना चाहता हूँ youtube के लिए तो सोलह बाई नाइन। अगर आप youtube के लिए शॉर्ट वीडियो एडिटिंग करना चाहते हैं तो नौ बाई सोलह। अगर आप इंस्टाग्राम के लिए वीडियो एडिटिंग करना चाहते हैं तो वन बाई वन। तो जैसे हमें कि लॉन्ग वीडियो सौ जैसे कि हमें लॉन्ग वीडियो एडिटिंग करना है तो सोलह बाई नाइन पे हमने क्लिक किया। यहाँ से हमें क्या करना है, वीडियो सेलेक्ट करना है। तो सिंपली से हम कैमरा पे जाएंगे, उसके बाद यहाँ से हमें एक वीडियो लेना है। हमने एक वीडियो सेलेक्ट किया, उसके बाद इस वीडियो को अब हमें स्टार्ट करना है। इस वीडियो में जो भी एक्स्ट्रा पार्ट होगा उसे हमें हटाना है। तो देखिए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो फाइनली मैंने
यानी कि यहाँ से हमारा वीडियो का जो है एक्स्ट्रा पार्ट है, इस वीडियो पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस कैंची वाले आइकन पे जाना है, इसको यहाँ से काट देना है। उसके बाद फिर हमें इस वीडियो की एंड में जाना है, तो वीडियो पे क्लिक करना है और यहाँ से एंड में जाना है। इस तरह से हम स्टार्ट करते हैं। देखिए
इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।
यहाँ से हमारा वर्ड बोलना ख़त्म हो चुका है। तो इस कैंची वाले आइकन पे क्लिक करना है और हमें राइट से काट देना है, ठीक है।
उसके बाद सिंपली से अब हम समझने वाले हैं, अगर आप अपने वीडियोस का आवाज़ बढ़ाना चाहते हैं तो किस तरीके से आप बढ़ा सकते हैं। तो सबसे पहले आपको मिक्सचर में जाना है और यहाँ से अगर आप हंड्रेड है तो टू हंड्रेड कर देना है, यानी कि दो सौ कर देना है। उसके बाद ऑटो वॉल्यूम को ऑन कर देना है। इस तरीके से आप अपने वॉइस को चेंज कर सकते हैं। अगर आप और चेंज करना चाहते हैं तो आप दो पे रख के देखिए, देखिए किस तरीके का आवाज़ रहेगा।
तो फाइनली मैंने आप सभी साथी के बीच में ईमेल आईडी क्रिएट।
तो इस तरीके से आप अपने वीडियो की वॉइस चेंज कर सकते हैं। तो हमने कहाँ पर था, यहाँ पे देखिए अब हमारा वीडियो का जो वॉइस है नॉर्मल हो चुका होगा। देखिए
तो फाइनली मैंने आप सभी साथी
हो चुका है। मैंने आपको तीसरा चीज़ भी समझाया कि पहला मैंने आपको समझाया कि किस तरीके से वीडियो को आप पार्ट को काट सकते हैं। दूसरा मैंने आपको समझाया कि मिक्सचर में किस तरीके से अपने वीडियो की आवाज़ बढ़ा सकते हैं। उसके बाद मैंने आपको समझाया कि किस तरीके से अपने वॉइस आप अपना वॉइस चेंज कर सकते हैं। अब हम समझाने वाले हैं पिंच टू जूम के बारे में। अगर आप अपने वीडियो को जूम रखना चाहते हैं, आगे से पाछे लाना चाहते हैं, एंड में यानी कि स्टार्टिंग में अगर आप रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं। उसके बाद अगर आप एंड में जाना चाहते हैं तो एंड पोस्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद हमें ला स्टार्टिंग में आना है तो हमने आ चुका है। उसके बाद सिंपली से आपको कुछ नहीं करना है, फिल्टर में जाना है। अगर आप फिल्टर में चेंज करना चाहते हैं, कोई कलर पसंद करना चाहते हैं, जैसे कि हमें लास्ट वाला पार्ट यानी कि यहाँ से ब्लैक रखना है तो वीडियो पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए कैंची है, इस पर काट देना है, यहाँ से फ्लाइट कर देना, स्प्लिट कर देना। स्प्लिट करने के बाद हमें इस वीडियो की कलर चेंज करना है, इतना ही दूर हमें चेंज करना है तो फिल्टर में जाना है और यहाँ पे आपको कलर मिल जाएगा। देखिए हमारा वीडियो इस तरीके का हो चुका है। देखिए यहाँ इतना
तो फाइनली मैंने आप सभी साथी के बीच में ईमेल आईडी क्रिएट करके दिखाया कि किस।
तो हमने यहाँ तक अपने वीडियो का कलर चेंज किया और बाकी वैसे ही है, देखिए है ना। तो इस तरीके से आपने वीडियो का कलर चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप इस वीडियो को आप एडजस्ट करना चाहते हैं, अगर आप इसे नॉर्मली उसी तरीके से आना चाहते हैं जैसा आपका वीडियो था, तो इस पर क्लिक करना है, पॉप पे क्लिक करना है। आपका वीडियो जैसा था वैसा सिंपली से हो चुका है। उसके बाद आपको सिंपली से कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पर अपने वीडियो को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद अगर आप इसे भी आप अगर आप इस बीच में आपने काटा है, इसे आप जोड़ना चाहते हैं तो पिंच टू जूम पे क्लिक करना है, पॉप पे क्लिक कर देना है। सिंपली से हो चुका है। यहाँ पे देखिए राइट, आप जिस तरीके से रखना चाहते हैं यहाँ से आप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अगर आप फिल्टर में कोई कलर आप चॉइस करना चाहते हैं, जो भी पसंद आपको आता है यहाँ से आप कर सकते हैं, जैसे था वैसे रख सकते हैं। तो आपको पॉप में ऐसे क्लिक कर देना है, सिंपली से हो गया। उसके बाद सिंपली से आपको क्या करना है, फिल्टर मैंने आपको समझाया। उसके बाद हम समझाने वाले हैं एडजस्टमेंट, इस पर क्लिक करना है। एडजस्टमेंट में अगर आप अपने वीडियो की क्वालिटी बढ़ाना चाहते हैं तो ब्राइटनेस अगर आप जितना रखना चाहते हैं रख सकते हैं। हमने रखा तेरह, कॉन्ट्रा को आप जितना रखना चाहते हैं, हमने रखा कॉन्ट्रा को मान के चलिए छत्तीस रखा। सेचुरेशन सेचुरेशन हम कम रखते हैं, ठीक है, मैंने अठारह रखा। वीरचा आप जितना रखना चाहते हैं तो मैंने अट्ठाईस रखा। टेम्परेचर आप जितना, टेम्परेचर बहुत उतना नहीं रखना है, हमने माइनस दो रखा है, आगे बढ़ाया है, ठीक है। हाईलाइट आप जितना करना चाहते हैं तो हमने पैंतीस रखा। शैडो आप जितना करना चाहते हैं कर सकते हैं, मैंने हल्का यानी कि तेरह रखा। गेन आप जितना, गेन में उतना कलर अच्छा नहीं है तो माइनस मैंने एक रखा है। गेम में आप जितना, गेम भी उतना ठीक नहीं है तो हमने मान के चलिए एक ही रखा है। लेफ्ट ये भी उतना अच्छा नहीं होगा तो हमें इसे क्या करना है, माइनस वन ही रखा है। हॉ में आप जितना जाना चाहते हैं तो कलर चेंज आप जिस तरीके से आप रखना चाहते हैं सिंपली से आप अपने वीडियो का कलर आप कहीं ना कहीं आप चेंज कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप कहीं ना कहीं आप अपने वीडियो का जो कि कलर चेंज कर सकते हैं। एडजस्टमेंट मैंने आपको समझाया। उसके बाद हम समझाने वाले हैं, यहाँ से भी आप अपने वीडियो का वॉल्यूम बढ़ा सकते हैं या वॉल्यूम इम्प्रूव, इस पर क्लिक करना है, यहाँ से आप हंड्रेड कर सकते हैं। अगर यहाँ से आपका वीडियो का वॉल्यूम चेंज हुआ, अगर आप यहाँ से कम करना चाहते हैं मिक्सचर के हिसाब से तो यहाँ से आप कम कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे बढ़ाना चाहते हैं कम है तो इस तरीके से बढ़ा सकते हैं। अगर यहाँ पे कम है तो इस तरीके से आप इसे आ, कम है तो इस अगर आप कम करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अगर फिर से आप यहाँ से बढ़ाना चाहते हैं तो बढ़ा सकते हैं। यहाँ से आप कर, अगर आप पूरी वीडियो में करना चाहते हैं तो आप सिंपली से कर सकते हैं। अगर आपका वीडियो जैसा ही है वैसा ही रखना चाहते हैं नॉर्मली आवाज़, तो आपको पॉप पे क्लिक कर देना है। देखिए जिस तरीके से आपका वीडियो जहाँ जहाँ पे आपने इस वीडियो को लिया था उसी तरीके से फाइनली हमारा वीडियो का नॉर्मली आवाज़ जो भी था हमारे वीडियो में नॉर्मली आवाज़ फाइनली वैसे ही हो चुका है, ठीक है। उसके बाद सिंपली से आपको मैंने समझाया। उसके बाद अब हम समझाने वाले हैं इफेक्ट ऑडियो, ठीक है। अगर आप अपने वीडियो का ऑडियो कॉपी करना चाहते हैं, ऑलरेडी आपका वीडियो है लेकिन उसका ऑडियो लेना चाहते हैं तो वो भी सिंपली से देखिए आ चुका है। देखिए हम इससे स्टार्ट करते हैं।
तो फाइनली मैंने आप सभी साथी के बीच में इमेज।
देखिए इसका ऑडियो भी यहाँ से जहाँ तक हमारा वीडियो होगा वहाँ तक आ चुका है। तो आप ऑडियो भी कॉपी कर सकते हैं। अगर आप नॉर्मली वैसे ही रखना चाहते हैं तो आपको पॉप पे क्लिक कर देना है, हो चुका है। उसके बाद आपको मैंने यहाँ, अगर आप अपने वीडियो पे कोई चीज़ लगाना चाहते हैं, जैसे कि अखबार का कोई न्यूज़ है या फिर कोई क्राइम, कोई चीज़ आप लगाना चाहते हैं कि किसी भी तरह का वीडियो एडिटिंग हो सकता है या फिर शादी का जो भी है चीज़ें आप यहाँ से कैसे लगा सकते हैं, तो सिंपली से लेयर पे क्लिक करना है, मीडिया पे जाना है और मीडिया पे जाने के बाद यहाँ पे हमारा एक स्क्रीनशॉट है, इसे हमें लेना है, ठीक है। हमने लिया स्क्रीनशॉट फाइनली यहाँ पे आ चुका है, इस पे हमें क्लिक करना है और इसको यहाँ पे एडजस्टिंग कर देना है साइड में, ठीक है। उसके बाद सिंपली से आपको कुछ नहीं करना है, हमें इस पे फ्रेम लगाना है। तो आपको गूगल पे जाना है और लिखना है मोबाइल पीएनजी फ्रेम, आपको मिल जाएगा। लेयर में जाना है, हमने पहले से डाउनलोड करके रखा है। तो मीडिया में जाते हैं, मीडिया पे जाने के बाद हमने लोड करके रखा है तो हम रिमूव में जाते हैं, रिमूव में हमने रखा है, यहाँ पे देखिए है।
ठीक है। तो हमें सिंपली से कुछ नहीं करना है, यहाँ से हमें इसे एडजस्टिंग कर देना है। जितना बड़ा है आप सिंपली से वो आपके ऊपर है, जिस हिसाब से आप एडजस्ट करना चाहते हैं। आप देखिए हम किस हिसाब से इसे एडजस्टिंग करें, बहुत अच्छी से एडिटिंग करना पड़ता है। देखिए फाइनली हमने कितना अच्छा से इसे एडजस्टिंग कर दिया, कितना अच्छा दिखने में लग रहा है। अगर आप वीडियो के लास्ट तक इसे रखना चाहते हैं तो इस फ्रेम को आपको खींच के जहाँ तक आपका वीडियो है वहाँ तक आप इसे ले जा सकते हैं, ठीक है। तो हमारा वीडियो यहाँ तक है, ठीक है, यहाँ तक हमने इसे छोटा कर दिया है। जैसे कि स्क्रीन रिकॉर्ड लास्ट तक है, देखिए कहाँ तक, यहाँ से इसे हमें क्या करना है, काट देना है, इस पर क्लिक करना है वीडियो पे और इस पे जाना है और हमें राइट से काट देना है। जहाँ तक हमारा वीडियो था वहाँ तक ही रहा, बाकी समाप्त हो चुका है, ठीक है। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना। अगर आप कुछ और सेट करना चाहते हैं तो आपको लेयर पे जाना है। अगर आप इसमें यानी कि कोई एक्स्ट्रा पार्ट है जिसे आप ब्लर करना चाहते हैं, जो लोगों को दिखे नहीं, जैसे कि आपका फ़ोन नंबर, ईमेल आईडी है, तो उसे आप ब्लर किस तरीके से कर सकते हैं, तो आपको इफेक्ट में जाना है। इफेक्ट में जाने के बाद बेसिक इफेक्ट पे जाना है और ब्लर पे जाना है। आप इसे सिंपली से आप ब्लर कर सकते हैं, आपका कोई ईमेल आईडी, कोई फ़ोन नंबर आपका नहीं देख सकता है। इस हिसाब से इसे आप ब्लर करना चाहते हैं। अगर आप इस ब्लर को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको यहाँ से सिंपली से कुछ नहीं करना है, ब्लर यहाँ पे क्लिक करना है। इसे आप सेटिंग पे इस हिसाब से आप एडजस्टिंग पूरा कर सकते हैं। तो इस हिसाब से आप इसे कर सकते, इस हिसाब से आप इसे कर सकते हैं। अगर आप इसे बढ़ाना चाहते हैं तो नॉर्मली आप यहाँ तक इसे रख सकते हैं। देखिए जहाँ तक आप इसे ले जाना चाहेंगे तो आप एंड तक ले जा सकते हैं, और आप नॉर्मली वैसे ही रखना चाहते हैं, नहीं करना चाहते हैं तो आपको पॉप पे क्लिक कर देना है, ठीक है। हो चुका है पॉप पे जहाँ तो हमने कर दिया। इस तरीके से आप कर सकते हैं। वीडियो हमारा लंबा हो जाएगा। उसके बाद आपको ध्यान लेयर पे जाना है और लेयर पे जाने के बाद अगर आप अपने वीडियो पे कोई स्टिकर लगाना चाहते हैं तो किस तरीके से लगाएंगे, तो स्टिकर में आना है। यहाँ पे आपको बहुत सारे लाइट लगाना। अगर आप शादी का वीडियो बनाते हैं तो आपको लाइट यहाँ से लाइट वाला भी ऑप्शन यूज़ कर लेना है। तो मुझे यहाँ पे लाइट नहीं चाहिए। मुझे अगर आप कोई स्टिकर लगाना चाहते हैं, जैसे कि हमने बॉल का स्टिकर लगाया, अगर आप बच्चे के लिए वीडियो बनाते हैं या फिर अगर आप हमें जैसे कि बर्थडे का हम वीडियो बनाते हैं या फिर आप चाय कोई सेट करना चाहते हैं, तो इस तरीके से आप जिस तरीके से रखना चाहते हैं या फिर दिल का आइकन देना चाहते हैं, जिस चीज़ का आप सूरज का आइकन हमें यहाँ पे मान के चलिए रखना है, तो आप इस तरीके से रख सकते हैं। आप अपने पूरे वीडियो में इसे इस तरीके से लगा सकते हैं खींच के। तो इस तरीके से आप कहीं ना कहीं अगर आप इसे हटाना चाहते हैं सिंपली से तो यहाँ पे क्लिक करना है, हट जाएगा। अगर आप इसे भी हटाना चाहते हैं तो आप हटा सकते हैं। यहाँ तक हमने समझा। उसके बाद यहाँ पे जाना है। अगर आप अपने वीडियो में, जैसे कि आप अपने वीडियो बोलते हैं और साथ-साथ वर्ड भी दिखाई दे, तो आपको टेक्स्ट में क्लिक करना है। जैसे कि हमने एडिटिंग के ऊपर बात किया है तो ई डी एडिटिंग। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए एडिटिंग आ चुका है, एडिटिंग आ चुका है। हमें क्या करना है, इसे एडजस्ट करना है। तो यहाँ पे नीचे में आना है, देखिए हमारा वर्ड नहीं दिख रहा है तो आपको फ़ॉन्ट में जाना है, आपका, आपको फ़ॉन्ट में जाना है। देखिए हमारा वर्ड नहीं दिख रहा है तो आपको सिंपली से यहाँ पे फ़ॉन्ट में जाना है। आपको बहुत सारे यानी कि डिज़ाइन मिल जाएंगे, जिस डिज-, जिस डिज़ाइन में आप रखना चाहते हैं रख सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे में जाना है। अगर आप इस वर्ड का कलर चेंज करना चाहते हैं तो आप कलर चेंज कर सकते हैं, हमने रेड रखा। अगर आप इसका बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हैं तो वो भी आप सिंपली से कर सकते हैं। अगर आप इस जैसे चेक कर सकते हैं, अगर आप नहीं करना चाहते हैं तो इस तरीके से कर सकते हैं। उसके बाद हम समझानेंगे कि शैडो अगर आप हाईलाइट करना चाहते हैं तो इस तरीके से हाईलाइट कर सकते हैं। अगर आप नहीं रखना चाहते तो इसे बंद कर देंगे। उसके बाद हम बताने वाले हैं, अगर आप इसे ब्लेंडिंग, अगर आप इसे सोचते हैं कि हल्का दिखे पूरा साफ नहीं, तो आप इस तरीके से इसे रख सकते हैं। अगर आप पूरा दिखते हैं तो हंड्रेड कर दीजिए, नहीं तो कम रहने दीजिए। तो इस तरीके से कर सकते हैं। उसके बाद हमें क्या करना है, अगर आप सोचते हैं कि लेटर बाय लेटर निकले वो अच्छा रहेगा, जिस तरीके से वीडियो में निकलता है, तो इन एनिमेशन में जाना है और बहुत सारे आपको फंक्शन मिल जाएगा। अब अगर आप रखना चाहते हैं पुप तो आप रख सकते हैं, नहीं तो नॉर्मली कर देना है। उसके बाद हमें लेटर बाय लेटर बहुत ज़रूरी है, तो यहाँ पे लेटर बाय लेटर आपको क्लिक कर देना है। जिस तरीके से अगर आप पूरे वीडियो में लगाना चाहते हैं तो आप इसे लगा सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से खींच के अपने पूरे वीडियो में आप जहाँ तक आपका वीडियो है वहाँ तक आप अपने पूरे वीडियो में इस तरीके से आप कहीं न कहीं खींच के लगा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए किस तरीके से चलता है, देखिए
तो फाइनली मैंने आप सभी साथी के बीच।
इस तरीके से बोलेंगे तो आपका साथ साथ लेटर भी लिखाएगा। उसके बाद क्या करना है, आप मैंने आपको स्टिकर भी समझा दिया है। उसके बाद आपको क्या करना है, अगर आप अपने वीडियो पे यहाँ पे जैसे कि आपका वीडियो चलता है, अगर आप फैक्ट वीडियो बनाते हैं तो आप यहाँ से रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए रिकॉर्ड है, इस पे क्लिक करना है, स्टार्ट पे क्लिक करना है, हो जाएगा। हमारा स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू है इसलिए नहीं हो पा रहा है, तो इस तरीके से यहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, अगर आप अपने वीडियो का बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हैं या फिर सब्सक्राइब बटन लगाना चाहते हैं तो किस तरीके से लगा सकते हैं। तो सबसे पहले लेयर में क्लिक करना है, आपको यहाँ की गूगल पे जाना है और सब्सक्राइब बटन ग्रीन लिखना है, वहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो हमने यहाँ पे सब्सक्राइब बटन देखिए रखा है, तो इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे इस तरीके से कर देना है, यहाँ पे इसे एडजस्टिंग करना है, ठीक है। उसके बाद हमें इसका बैकग्राउंड चेंज करना है, तो किस तरीके से कर सकते हैं, सिंपली से आपको नीचे जाना है और नीचे जाने के बाद देखिए यहाँ पे आपको क्रोमा की का ऑप्शन दिखता होगा, यहाँ पे देखिए क्रोमा की, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर इस तरीके से आप इसे चेंज कर सकते हैं। तो आप इस तरीके से जहाँ इसे छोटा आप बड़ा आप जिस तरह वो आपके ऊपर है, जिस हिसाब से आप इसे रखना चाहते हैं यहाँ से रखना है। अगर आप चाहते हैं कि हमारे सब्सक्राइब बटन का जो वॉल्यूम है वो कम हो तो आपको फिर से यहाँ क्या करना है, मिक्सचर पे जाना है, इसे जीरो कर देना। अगर आप फुल रखना चाहते हैं तो सिंपली इसे रख सकते हैं। देखिए बजेंगे तो किस तरीके से सब्सक्राइब बटन, सब्सक्राइब बटन किस तरीके से सब्सक्राइब, इस तरीके से एंड में अपने वीडियो के एंड में आप सब्सक्राइब बटन लगा सकते हैं ताकि आपका ऑडियंस आपके चैनल को सब्सक्राइब कर ले।
तो फाइनली मैंने आप सभी साथी के बीच में
तो इस तरीके से आप लगा सकते हैं। अगर आप अपने वीडियो पे म्यूजिक लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा सकते हैं। सिंपली से आपको ऑडियो में जाना है, यहाँ पे सॉन्ग लिखना है। मैं आपका, मैं आपको एक चैनल रिकमेंड करता हूँ, उस चैनल का नाम है NCS। वहाँ पे नो कॉपीराइट आपको म्यूजिक मिल जाएगी, बहुत अच्छी अच्छी म्यूजिक मिल जाएगी। वहाँ सिंपली से आप डाउनलोड कर सकते हैं। मैं उनका वीडियो एक बना दूंगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए हमने रखा है सैड म्यूजिक, इस पर क्लिक करना है और हमने इस म्यूजिक को ले लिया है। इस म्यूजिक को अगर आप इसका वॉल्यूम कम रखना चाहते हैं तो हम इसका रखते हैं, अ, 23 हमने रखा, देखिए बजाते हैं आप।
तो फाइनली मैंने आप सभी साथी के बीच में ईमेल आईडी क्रिएट करके दिखाया कि किस तरीके से आप ईमेल आईडी क्रिएट कर सकते हैं और क्रिएट करने के बाद एक अच्छा
वीडियो का जो साइज होता है एडिटिंग करने के लिए, अगर आप लॉन्ग वीडियो बनाते हैं सोलह बाई नाइन, अगर आप शॉर्ट तो इस तरीके से रख सकते हैं, एंड तक आप लगा सकते हैं। और यहाँ से अगर आपका वीडियो ख़त्म है तो यहाँ पे क्लिक करना है और कैंची वाले आइकन पे जाना है और यहाँ से राइट से काट देना है। तो सिंपली से इस तरीके से कर सकते हैं। तो मैंने आपको वीडियो में हर एक सेटिंग के ऊपर बात किया कि किस तरीके से आप वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं, वो मैंने आपको बता दिया है। तो फाइनली हमारा वीडियो एडिटिंग हो चुका है, तो इस पर क्लिक करना है। और एक बात को हमेशा ध्यान रखना है, जब भी आप अपने वीडियो को सेव करते हैं तो 1080 पे आपको क्या करना है, इसे सेव करना है ताकि आपकी वीडियो की क्वालिटी हाईलाइट नहीं तो कम हो जाता है। उसके बाद लो यहाँ पे नहीं रखना है, हाईलाइट रखना है पूरा। इस दोनों बात को ध्यान देना है, नहीं तो आपका वीडियो जितना भी आपका मेहनत है वो बेकार हो सकता है, तो वो नहीं करना है। उसके बाद यहाँ पे सेव एज पे क्लिक कर देना है, आपका वीडियो सिंपली से सेव हो जाएगा। देखिए यहाँ से हमारा वीडियो आप देखिए सेव होना स्टार्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ से इस तरीके से आप अपने वीडियो को सिंपली से सेव कर सकते हैं।
तो फाइनली मैंने आप सभी साथी के बीच में बताया कि किस तरीके से वीडियो एडिटिंग किया जाता है। आप सभी साथी के बीच में मैंने स्टेप बाय स्टेप बताया ताकि आप सभी साथी को समझने में कोई परेशानी ना हो, कोई दिक्कत ना हो। अगर इसमें से कोई भी टॉपिक आपको समझ में नहीं आया है तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। जब हम अगला वीडियो शूट करेंगे तो उसमें कवर करने की कोशिश करेंगे। अभी तक हमारे youtube चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे भी इस तरह कंटेंट आपको मिलता रहेगा। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ।